तो दोस्तो स्वागत है आपका मेरे चैनल दक्ष अगनी होतरी पर मेरा नाम है दक्ष और आज मैं रखूंगा अपना पक्स तो यह स्कॉडर रैपेट जो देख सकते हैं इसका उनेशिप रिव्यू आपने मेरे चैनल पर देखा होगा आपने बहुत पसंद भी किया तो आज किसी देरी की चलता है वीडियो की तरफ आपको बहुत ही मज़ा आएगा लासक जरूर देखना चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले वीडियो को लाइक भी जरूर दोस्तों अब हम आ चुक है स्कॉडर रैपड के अंदर ड्राइव रिव्यू आपको देने इसमें 5-speed का मैंडियोल आता है 6-speed तो आप आने लगा तर्बो इंजन बें इसमें 5-speed आता है कमाल है रियल स्कॉड़ा ठोस चीज़ है एक दम चला के देखते हैं इसको MPI कैसा चलता है मैंने कभी 1.2 वाल है ना आज उसकी पावर होगा रहा है वाह फसक्लास उठी है कि देखो तो सब चड़ाई चड़ाई पर रैपड की चड़ाई यह देखो कि दो अच्छा लग रहे हैं कि दो अच्छा लग रहा है इंचन के साब से बहुत बड़िया चल रही है ना तर्बो अच्छी चीज़ है इनकी दक्स जो स्टेविल्टी आना एक जो स्टेरिंग फीड़ाई वह इतना प्रॉपर आता है तो इतना प्रॉपर है कि ना ज़्यादा वेट ना ज़्यादा हलका है दिल्कुल आपको ड्र आप चार लोग बैठे में गाड़ी में और ऐसे स्मूधली यह पिक अप ले रही है गाड़ी आप यह देख सकते हो तौछ ंश्ट के इसने एक वघर हो प्रॉट सो इसका मैंग ट्रंस्मिशन प्लाविया और इसका लगग लगग सीम सेहै मैंगर्वल ट्रंस्मिशन वह लंबाग कर रहें इसके ट्रावल इतना लंबा नहीं अग इस्तना कुषाक और सुलाविया कर उर वर्ड़िस- इंजन वाइस कोई कमी नहीं लग रही है और यह इवह थियुए थे ज़ूड़ा वही है चिपक ये यह थे तो मजे यह यह स्कॉड़ व्यूड़ बॉड़्य यह कि भी यह यह रीधार्वीट्यून ऐसा लग रहा है इसका ताइगून का थोड़ा सा न्यू जन इस स्टेरिं उसको चला के भी बड़ा मज़ा आता है, फोड़ा सा हाई स्पीड पे यह हैल्स पे थोड़ा ज्यादा प्रपर लग रहा है मैं इसको अगर इसको अगर इसकी टॉप स्पीड पर चला दूंगा तो मेरा कॉंफिदेंस नहीं लूज होगा स्टेडिंग की बड़ा से तो श्याद जो और रहा गाड़ी है उन्होंने इसलिए यह पाड़ों के लिए भी यह चुनी हुए गाड़ी है विल्कुल कंट्रोल बहुत अच्छा और गाड़ी चिपक के चल रही है मतलब ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी पावर की कमी है यह देख वह तेरी मा रही आख पावर की कमी है ना स्टेविल्टी की कमीया लजबार तभी भही है स्कॉड़ा वेज के लोग देखे ऊंट। के बाद बाद से अंब की क्या लगता हिं क्या रिजन है कि लोग एक बींक जो इनकी घड़ी ल दे लेता ते देली अधार य। तो ट्राप में हो जाता है कि तोबारा दूसरी गाड़ी को लेता ही नहीं है जैसे आपको चलाकर भी लग रहा है इसकी पिक अप इसकी ड्राइब कॉलिटी स्टेरिंग का एक्सपीरियंस इसका साथ में जो स्टेबिलिटी है सेफटी है यह कोई भी कॉंप्रोमाइज नहीं क सब्सकेर हादा बहुत है कि ऐन्ski जो स्टार्डड्स है वह कर नहीं है कर नहीं है प्लकुल क्या दोस्तों कि अगर घाड़ी ठोड़ा खर्चा भी दे रही है साल में एक बार तो भी है आपको 335 दिन प्रवाइडा रही है मेरा मानना यह कार जो होती है वो सेकेंड होम होता उसके दर आप पूरी फैमिली को लेकर ट्रावल करते हो जैसे हम घर की नीव मजबूत बनवाते हैं और हर तरीके से पकी दिवार जान रखते हैं और गाड़ी हम ले लेते हैं कागस जैसी कॉर्णारिंग एसे लागर है कहने को तैसी भी है यह सेडान है तो कोई बेनेफिट लग रहा है कि सेडान के कोई बेनेफिट है बेसिकली यह टाइगून भीना सेडान जैसी ही चलती है लेकिन देखो मैच नहीं कर सकते हैं यह दोनों गाडियों को यह 1.2 MPI है और वह 1.5 टर्बो है तो इंजन पावर में तो भाई जमीन आसमन का फारक आजाता है लेकिन यह जिस असाब से पावर प्रवाइड कर रही है न यह देखो कंई से कमय फील नहीं हो और प्रेक्स होय हुआ हो और मतलब कमाल का उन्फिदेंस प्रवाइड़ देख्ष मतलब आपको डर नहीं लगता इस गाडी के अंदर मजबूत लगती है तीसरा गेर है यह स्पीड थोड़ी कम है उठने में कोई कमी नहीं है इसके अंदर कोई लैग नहीं है इसके अंदर बढ़िया पूरा नीचे से लो एंट इसका टॉर्क बहुत अच्छा गाड़ी है बहुत अच्छा प्रवाइड कर रही है कहीं पर भी यह नहीं लग रहा पावर की कमी है अपना थोड़ा एक्सपीरियंस बता हूं मतब कैसे स्कॉड़ा के बाद स्कॉड़ा क्यों लेली आपके बाद पहले में रापेट थी क्योंकि वह बहुत अच्छा है कि नहीं स्कॉड़ा आई थी तब लॉंच हुई थी तो अ पर भी कमपनी वे करचे की बात निया वो तो गाड़ी पलटा दी थी मेरे दोस्तने तो तो और डी परटने के बाद सारे सही सलामत इत्फजाँ दो बारी पल्टी ती अलयज़िए लेकिन गाड़ी घंत में में मेरा डॉक था कुटा था चोटा वह पूरा सही सलामत था पॉड़ा रैपिड 2018 मॉडल 1.2 MPI मैन्योल ट्रांसमेशन का ड्राइव रिव्यू भाई वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर पताना वीडियो पसंद है तो वीडियो को प्लीज लाइक और चैनल को सब्स्राइब जरूर करना मुझे से बहुत मोटिवेशन मिलती ह आपके लिए और कॉंटेंट लाने के लिए तो मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो मैं बहुत ही जल्दी वीडियो लाओंगा जिसमें टाटा ओनर ने जो है मेरी वी डब्ल्यू की टाइगून चला है इसमें आपको जानने को मिलेगा जब एक टाटा ओनर वी